हलो स्टूडेंट्स वेलकम टू मैं आपके हिंदी एजुकेटर रुपाली वर्मा आज लेकर आई हूँ क्लास 11 हिंदी की हमारी बुक है अभिवेक्ति और माध्यम ये बुक ध्यान रखेगा कोर और एलेक्टव दोनों में ही चलती है और साथ इसाथ ये 11 और 12 दोनों में चल ये चैप्टर आपके 11 के दोनों ही सिलेबस में कोर में और एलेक्टव में दोनों में ही आएगा तो बहुत ध्यान से आप सभी लोग देखिएगा आज हम इसका कर रहे हैं Most Important Question इस चैप्टर का Detail Explanation, NCIIT Solution, Complete Chapter Revision, Multiple Choice Quotions सभी कुछ करा चुगी हूँ तो आज जो हम कर रहे हैं Most Important Questions ये हमारे Subjective Questions हैं यानि कि ये सभी बढ़नात्मक प्रशन हैं आपके सामने ये बुक के जो प्रशन आते हैं वो Objective और Subjective दोनों तरीके के आते हैं तो बहुत साफधानी से तीनों तरह के प्रशनों को समझिएगा क्योंकि इसमें हम तीनों तरह के प्रशन लेकर आएं तो तीनों तरह के प्रशन समझिए ध्यान से देखिए क्या क्या किया जा रहा है पहला प्रश्ट है डाइरी किसे कहते हैं अब आप लोग बोलेंगे कि वो जो डाइरी हम लोग देखते हैं वही हाँ बस समसे वही डाइरी है कुछ जादा फरक नहीं है क्योंकि हम लोग डाइरी उसी में लिखते हैं लिखते है ना तो यहाँ पर डायरी उसी से तात पर है जो हम लोग के पास मोटे कवर वाली एक जो कॉपी टाइप की रहती है डायरी के ऐसी नोटबुक होती है जिसके प्रश्टो पर वर्ष के तीन सो पैसेट दिनों की तिथिया क्रम में लिखी रहती है याद रखेगा हर डेट के according पेज होता है किसी कईसी कोई-कोई डायरी ऐसी होती है कि एक पेज पर दो डेट्स रहती हैं दो दिन की डेट्स रहती हैं जैसे माल लिजए तो यहाँ पर डायरी का तात पर क्या होता है एक ऐसी नोटबुक जिसमें पूरे 365 दिन यानि कि पूरे साल की हर एक तिथी दिन लिखा रहता है प्रतेक तिथी के बाद प्रेश्ट को खाली छोड़ दिया जाता है तिथी लिखी गई उसके बाद पेज खाली रहता है रहता है न जैसे कोई भी डाइरी रहती है आपके पास में जैसे यह diary का page रहता है हम लोग के पास में उपर यहाँ पर लिख दिया गया 27th में ठीक है 27th में और यहाँ पर लिख दिया जाता है Monday और उसके बाद यह पूरी diary यहाँ पर blank रहती है अब यह blank क्यों रहती है क्योंकि बहुत सारे लोगों को day wise बहुत सारी चीज़ों को लिखना होता है इस वज़े से इसको लिख दिया जाता जैसे बहुत सारे लोगों को diary लिखने का शौक होता है अपने पूरे दिन के जो क्रिया कलाप रहते हैं उनको लिखने की आदत होती है तो वो इस तरीके कि 27 में मंडे को उनके साथ जो कुछ भी हुआ जैसा भी हुआ यह हुआ कहा गए किन-किन लोगों से मुलाखात करी क्या खर्चे किये वो सभी चीज़ें वो इस पेश पे मेंशन कर देते हैं वासरिया भी कहते हैं वासरिया वार का मतलब तो जानते हैं दिन हो गया तो इन सारे नामों से भी डाला जाना जाता है डाइरी को यह मोटे गत्ते की सुन्दर जिल्द की सजी हुई होती है अब मोटा गत्ता होता है जो उसका कवर होता है कैसे होता है मोटी सी होती है और उसके उपर कवर लगा होता है कुछ डायरियां प्लास्टिक के रंग विरंगे कवरों से सजाई जाती हैं डायरी विभन आकारों में मिलती हैं इन में टेबल डायरी, पुस्तका कार डायरी, पॉकेट डायरी ये प्रमुख हैं नए वर्ष के आगमन के साथ ही विभिन आकार प्रकार की डाइरिया भी बाजार में मिलने लगती हैं डाइरी लिखने वाले हर वेक्ति की यही इच्छा होती है कि नए वर्ष के पहले दिन उसके पास नई डाइरी हो तो समझ में आया क्या डाइरी क्या होती है किनके नामों स जाना जाती है और कियो लोग इसे रखना जादा पसंद करते हैं करेंगी यानि की उसका उपयोग क्या है यहारी के प्रतेक प्रुष्टे पर एक तिथी होती है तथा प्रिस्टोंग होता है होता है न जो सभी मैंने आपको बताया इस खाली प्रेश्ट पका उपयोग उस तिथी विशेश से सम्मंधित सूचनाओं अत्वा अपनी निजी बातों को लिखने के लिए किया जाता है यानि कि जिस भी तिथी का वो पेज है उस पेज के नीचे उस दिन से जुड़ी सारी घटनाओं को अपनी विक्तिगत बातों को अपनी दिन चर्या को लिखा जाता है किसी विशेश तिथी पर यदि हमें कोई विशेश कार्रे करना है आत्वा कहीं जाना है तो उसे सम्मंदि सूचना पहले से ही उस तिथी वाले प्रिश्ट पर लिख दी जाती है अब जैसे मैंने जैसे भी 27 मही की बात बताई फिर मैंने बोला कि नहीं मैंसा है कि जो है 15 जून को मुझे एक पार्टी में जाना है अब मेरे पास इंविटेशन है 15 जून का तो अब मैं क्या करूँगी आज 27 मही है मैं 15 जून का पेज खूलूँगी और उसमें में बेंशन कर दूँगी कि इस दिन आज के दिन मुझे इनके यहां और इतने बज़े पार्टी में जाना है नतों उपर लिखा ही हुआ है तो दिन लिखने की जरूरत निया किसके यहां जाना है कौन सा ऑकेजन पर है पार्टी और जो है वहां किस टाइम पर जाना यह सारा उस पेज पर मेंशिट करतेंगे इससे उक्त तिथी के आने पर हमें किये जाने वाले कार याद आ जाते हैं हमारे दिन प्रदिदिन के अनुभवों को भी हम उस तिथी के प्रष्ट पर लिख कर अपने अनुभवों को सुरक्षत कर सकते हैं यानि कि पूरा दिन हमारे साथ जो जो चीज़े घटित हुई हैं हमने कैसा फील किया है ये सारी चीज़े भी हम उस प्रश्ट पर लिख सकते हैं कुछ लोग अपने दैनिक आयवे का विवराण धोभी दूद का हिसाब बच्चों की शरारतो आधी को भी डायरी में लिखते हैं बहुत सारे लोगों के आता है देली विसेस पे डायरी आती है वो सौरी धोभी है तो वो एक डायरी बना लेते हैं और पर डे उस डायरी में आ प्रेश्ट संख्या तीन है डायरी लेखन क्या है कुछ प्रसिद डायरी ओं और डायरी लेखकों के नाम बताईए सबसे पहले आपको बताना है कि डायरी लेखन क्या है तो कुछ प्रसद डायरी लेखकों और उनकी नाम बताने है अत्यंत निजी इस तर पर घटित घटना हम सबको दिखाने के लिए नहीं लिखते हैं तो यहां पर डायरी में जो कोई भी चीज लिखी जाएगी वो ऐसी चीज होगी जो सिर्फ हम पढ़ेंगे कोई और नहीं हां हम जिसको चाहेंगे उसे पढ़ा सकते हैं लेकिन हमारी permission के बगए नहीं जाएगा तो उसमें जाहिर इससी बात है निजी तोर पर अगर कोई घटना घटित हो रही है तो उसको लिखते हैं ये चीज और दूसरा हम क्या फील करें किसी दिन हम बहुत अच्छा फील करते हैं किसी दिन डिप्रस फील करते हैं तो इस तरही की जो फीलिंग्स होती हैं उनको भी हम अपनी डायरी म में लिखते हैं हमारे जीवन में प्रते दिन अनेक घटनाएं घटती हैं हम अनेक गतिविदियों और विचारों से भी गुजरते हैं धैनिक जीवन में हम जिन घटनाओं विचारों और गतिविदियों से निरंतर गुजरते हैं उन्हें डाइरी के प्रिष्टों पर शक्द बद्ध कर लेना ही डायरी लेखन कहलाता है तो यानि कि प्रते दिन हमारे साथ जो जो चीज़े घटित हो रही है कभी देखे कोई चीज़ अच्छी होती है माल लीजे सुबा का दिन हमारा बहुत अच्छा शुरू हुआ मैं बहुत जादा एनर्जी में थी सब कुछ था तो इस तरीके से क्या होता है कि मैं कई आप डाउंस में पूरे दिन गुजरी पहले दिन अच्छा गया फिर थोड़ा डाउं हुआ फिर आप होकर फिर पूरा दिन सेटल डाउं होते हुए शाम हो गई तो इन जो उतार चड़ाओं से रहा और जो मैंने फील किया जिन कारुण से मैं थोड़ा डिप्रेस हुई जो मेरे काम नहीं बन रहे थे ये सारी चीज़े जब मैंने अपनी डाईरी में लिखा तो ये कहलाया डाईरी लेखर अब प्रसिद्ध डाईरीयों और उनके लेखोकों के नाम देखे क्या है बहुत सारी प्रसिद्ध डाईरीया हुई हम बहुत ही एक फेमस डाईरी एंट फ्रेंक की डाईरी वो तो समझ लीजे एक बहुत इंपोर्टन डस्तावेश बन गया तो ऐसी कुछ डाईरिया है हमा रूस में 25 मास ये डाईरी लिखी राहुल साथकायन ने सुदूर दक्षिडपूर ये डाईरी लिखी सेट गोविंद दास्त ने दाईरी ओफ अ यंग गर्ल ये एंट फ्रेंक की डाईरी हैं फिर है हरी घाटी डॉक्टर रगुवंश ने ये लिखी है डाईरी प्रश्ण संख्या चार है डाईरी लेखन अपने अंतरंग के साथ साक्षातकार कैसे होती है अपने अंतरंग यानि की अपने अंदर से साक्षातकार यानि इंटर्वियू अब क्या होता है पूरा दिन हमारा बीद किया बहुत सारी चीजें अब देखे हम चीजें जैसे को करने का कुछ ऐसे करने का situation पर समय नहीं रहता। लेकिन पूरे दिन की घटनाओं को हम शाम के समय को अपनी diary में लिखते हैं तो उन सारी situations को हम female करते हैं कि हमारे साथ क्या हुआ क्या नहीं हुआ कैसा हुआ यह सारी चीज़ें हम emelise करते हैं करते है ना तो वही जब उस समय हम करते हैं तब हम अपने आपका interview ले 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 रहे होते हैं लेते हैं कि यह चीजे उस समय हुई थी तो तुमने क्या किया था तुमने आपने आप से बुला कि हां जब मेरे साथ वो मैं वहाँ पर गई तो उसने मेरे लिए दर्वाजा खोला तो मुझे थोड़ा अटपटा सा लगा कि आखिर ऐसा वो क्यों कर रहा है तो फिर मैं अपने आप से प्रेश्ण पूछूंगी कि भाई वो दर्वाजा खोलना एक नैचरल सी चीज हो सकती है तुमको अटपटा क्यों लगा तो अब फिर मैं अपने आपको ही उत्तर दूँगी मुझे अटपटा इसलिए लगा क्योंकि जब डेली मैं वहाँ जाती थी तो वो मेरी तरफ तवज्जो ही नहीं देता था और अपने कामों में लगा रहता था आज उसने दरवाजा खोला तो इस तरीके से पूरे दिन में जो घटनाएं हो रही है उनसे मैं अपने आप से ही प्रश्ण पूच कर उनके अपने ही उत्तर दे कर मैं उस चीज़ को अनलाइस करती हूँ और तब उसे डाइरी में लिखती हूँ होता ये ही है न तो इस तरीके से ये अंतरन से यानि कि अपने आप से ही एक तरीके से हम प्रश्ण पूच के उसके उत्तर दे कर उनको लिख रहे होते हैं डाइरी में हम अपने जीवन में घटित होने वाली घटनाओं अनुभवों आदि का विवरन प्रतेक तिती के अनुसार लिखते रहते हैं हम अपनी डाइरी में उन बातों को भी लिख देते हैं जिने हम किसी दूसरे देखती को नहीं बता सकते हैं जाइसी बात हैं बहुत सारी ऐसी चीज़े होती हैं जो हम किसी के साथ शेयर नहीं करते हैं तो डाइरी में हम उन चीज़ों को भी लिखते हैं इस प्रकार हम डाइरी पर लिखते समय अपनी बाते स्वयम को ही बताते चलते हैं कैसे हैं? खुद अपने आपको ही बता रहे हैं इससे हमारा अपने आप से संबाद स्थापित हो जाता है इससे हमारी अच्छाईयों और बुराईयों का ग्यान हो जाता है जब हम अपने आप से बाते कर रहे हैं तो हमारे अंदर क्या अच्छाईया हैं क्या बुराईया हैं तो एक तरीके से अपने आप से हम बात कर रहे होते हैं हम स्वेम को अच्छे प्रकार से समझ पाते हैं तता जहां कमिया हैं उन्हें दूर करने का प्रयाज भी करते हैं तो इस तरीके से हम अपने आप से बात करके एक तरीके से अपना इंट्रिव्यू ले रहे होते हैं और अपने बारे में बहुत सारी चीजें हम जान जाते हैं जो एक्चल हम कभी-कभी नहीं जान पाते हैं यदि हम प्रतेख स्थल की यात्रा का विवरण उसी दिन अपनी डायरी में लिख देते हैं तो हम अपने अनभवों को पूर्ण रूप से सुरक्षत रख सकते हैं तथा अपसर मिलने पर इसे पढ़कर उस यात्रा का फिर से पूरा आनंद उठा सकते हैं अब जिसे होता है कि हम कहीं गूमने गए अब गूम के हम 4-5 दिन गूमने के बाद आकर डायरी लिखेंगे तो बहुत सारी चीज़े हमसे मिस हो जाती हैं लेकिन अगर हम मान लीजे पांस दिन घूमने गए हैं तो पहला दिन जब हम पूरा दिन घूमें तो शाम को कुछ दिर बैट कर हम पूरे दिन का वाक्या लिख लें फिर दूसरे दिन का वाक्या दूसरे दिन रात में लिख लें तो इससे क्या होगा जब हम लिखेंगे तो हर एक चीज़ को हम विस्तार से लिखेंगे और जब कभी हम उस जगा को दुबारा याद करना चाहते हैं तो वो उस लिखी गई यात्रा के बारे में जो हमारे डायरी के पेजिस में लिखा था उसे याद करके हम अपनी यात्रा का पूरा आनंद उठा सकते है हमें जब भी आवशक्ता होती है हम डायरी के पिछले प्रष्टों को पढ़कर अपने अतीत को इस्मरण कर सकते हैं इस प्रकार डायरी लेकर हमें अपने अंतरंग के साथ साक्षात कार करने का अफसर प्रदान करता है तो खुद हमारे अपने आप से ही वो हमारा इंटरव्यू और हमारी पहचान करा देता है प्रशन संख्या पांच है डायरी एक व्यक्तिकर दस्तावेज है जाहिर से बात है डायरी में हम बहुत सारी ऐसी चीज़े लिखते हैं जो हम दूसरों के साथ शेयर नहीं कर सकते या बहुत सारी घटनाएं जो हमारे साथ घटनी हैं जो हम दूसरों को नहीं बता सकते कि उस समय हमें कैसा फील हुआ था तो ये हमारा personal होता है, हम किसी को भी पढ़ने के लिए नहीं देते हैं डाइरी में हम अपने जीवन के कुछ विशेश शड़ों में घटित अनभवों, विचारों, घटनाओं, मुलाकातों, आदी का विवरण लिखते हैं यदि हम इन विवरणों को उसी तिथी विशेश पर नहीं लिखें, तो संभव है कि हम उस विशेश शड़ों में घटित अनभव को भूल जाएंगे जाइर सी बात है, पूरा दिन में जो चीज हुई अगर हमने उसे रात में नहीं लिखा, हम सुचेंगे चलो आज नहीं लिखते हैं, कल लिखते हैं तो क्या है कि जो हमारे साथ कल हुआ था, वो सारी चीज़े हम भूल जाएंगे तो इसलिए परडे डायरी लिखी जाती है, उसे इसमरण नहीं कर पाएंगे डायरी में लिखित विवरण हमें भूलने से बचाते हैं, उधारन के लिए यदि हम किसी परेटन स्थल पर जाते हैं और वहाँ पर अनेक स्थलों को देखते हैं, यदि हम यात्रा से लोटकर सारा विवरण लिखना चाहें तो संभव है नहीं हो पाएगा, हम अपने विवरण लिखना छोड़ जाएंगे डाइरी से जब हम अपने विगत को पढ़ते हैं, तो हमारा एक व्यक्तिकर दस्तावेश बन जाता है तो समझ में आया क्या है, कि हम परड़े जो चीजें हो रही हैं हमारे साथ, हम उनको लिखते हैं जो चीजें हमने अनुभव करी, जो चीजें हमें अच्छी नहीं लगी, जो चीजें हमें अच्छी लगी, ये सारी चीजें हम लगते अब हमें क्या चीज कैसा फील हो रहा है, ये तो सिर्फ हमारे एक होता है कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बहुती गुपत होती हैं जैसे मान लीजे कुछ चीज़ें हमने ऐसी करी जो शायद सही नहीं थी जो सिर्फ हम तक थी हर वेक्ति का अपना कोई ना कोई सीक्रेट होता है तो वो सारी चीजें हम कहीं न कहीं डायरी में लिखते हैं और ये डायरी हमारा personal दस्तावीज बन जाता है क्योंकि उसमें हमारे अपने विचार, अपने अनुभव, अपनी गतिविधियां, अपनी बहुत सारी likes, dislikes ये सब कुछ लिखते हैं और हम नहीं चाहते हैं कि ये सारी personal चीजें हमारी कोई भी जाने तो इस तरीके से ये हमारा सिर्फ एक विच्टिकर्द दस्तावेज होता है जिसे हम किसी के सामने भी प्रकट करना अच्छा नहीं समझते हैं प्रेशने संख्या 6 है, डायरी लिखते समय किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए अब जब हम डायरी लिखते हैं तो हमको लिखते समय भी कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है ऐसा नहीं है कि जो मरजी आए वो लिख दिया क्योंकि अगर आप डायरी को सिस्टेमाटिक धंग से लिखते हैं तो आपकी डायरी आपके खुद के पढ़ने के लाइक भी रहेगी और अगर आप बस जो मन में आ रहा वो लिख रहे हैं तो जब आप दुबारा उस डायरी को पढ़ने के लिए बैट होगे इसका कारण यह है कि यदि हम बरतमान वर्ष की डायरी तिथी अनुसार लिखेंगे तो उसमें एक दिन के लिए दी गई जगा कम या अधिक हो सकती है इससे हमें अपने भावों की अभिविक्ति को उसी सीमा में बादना पड़ेगा अब कभी कभी कोया होता है हमारा सारा हर एक दिन तो बराबर नहीं बीटता किसे दिन हम बहुत ज़ादा बिजी रहते हैं बहुत सारी एक्टिविटीज में पार्ट लेते हैं बहुतों के हाँ जाते हैं बहुत सारी चीज़े होती और किसे दिन क्या है हम कुछ नहीं हैं, सर्व घर पे हैं, छुटी में हैं, कोई काम नहीं कर रहे हैं तो इस condition में क्या होता, एक दिन तो हमारा बहुत सारा काम हुआ और एक दिन कुछ नहीं हुआ तो इन्होंने हमसे कहां पर क्या बुला है कि डायरी हमेशा हमें पुरानी notebook में या last year की डायरी मान लीजे अभी 2023 चल रहा है अगर आप डायरी लिखना शुरू करते हो तो आप 2022 की डायरी में लिखना शुरू करो इससे क्या होगा मान लीजे आज आपका दिन बहुत बिजी बहुत सारी activities में आपने पाट लिया, बहुत सारी feelings से उत्र चढ़ा, बहुत सारी चीज़े हुई, तो अब क्या है ये सारी feelings को आपको जब आप रात में लिखने बैठोगे न, तो क्या होगा, वो लिखते लिखते जो है आपके लिए जो तिथी का एक page है वो कम पढ़ जाए तो बहुत सारा detail है आपके लिखने के लिए, अब जब आप 27 माई की date में लिखना शुरू करोगे, तो लिखते लिखते आपका जो एक page था वो तो खतम हो गया, मगर आपकी बाते अभी आर थी, अब आपके पास जगा नहीं क्योंकि आप अगर पीछे पड़्टोगे तो 28 मही है, उसको काट के लिखोगे तो अगले दिन का कहा लिखोगे, तो ये आपके सामने परिशानी हो जाएगी, अगर आप पुरानी notebook या last year की diary में लिखते हो, तो वहां तिथी के साथ काट पिट कर सकते हो, नोट बुक में तो date पड़ी नहीं होती, तो उसको आप एक या काट दोगे, उस जगह वो continue लिख दोगे, या 27 मही ही continue कर दोगे, तो लिख दोगे, इस तरह डाइरी के जो पुरानी डाइरी रहेगी, उसमें आप काट पिट करके date को आगे पीछे कर सकते हो, नेक्स आते हैं, डाइरी लिखते समय स्वेम तै करें कि आप क्या सोचते हैं, और समय को क्या करना चाहते हैं, दिन भर की घटनाओं में से मुख्य घटना अत्वा गतिविधी का चैन करने के बाद ही उसमें शब्द बद करें, अब देखे हमारे साथ पूरा दिन बहुत सारी चीज़े होती हैं, अब बात यह है कि ऐसी कौन सी चीज़े हैं, जो आपके पहले उन जो चीज़ें आपको लिखनी हैं, उन्हें आप अपने दिमाग में याद कर लो कि हम ये ये सारी चीज़ें लिखेंगे, फिर उनको लिखना शुरू करो, क्योंकि अगर आप बिना सोचे लिखोगे, तो हमारे दिन में तो बहुत सारी घटनाएं होती हैं, आप स चिंत निजी वस्तू होती हैं, जाहिर सी बात हैं हमारे बहुत सारे पॉस्टन एक्स्पीडियन्स पा जो हैं लाइक्स लिखोती हैं, तो हम नहीं चाहते कि वो कोई भी पढ़े, इसे सदा यही मान कर लिखें कि इसके पाठख भी आप स्वयम हैं और लेखक भी, इससे भा हैं, सूस करते हैं, वैसा ही आप लिखेंगे, क्योंकि अगर हम यह सोच कर लिखें कि नहीं इसे हमें भविश में किसी को पढ़ाना है, तब उस कंडिशन में क्या हो जाता है, हमारी भाषा शैली में थोड़ी सी कालपनिकता, या थोड़ा बनावटीपन आ जाता है, तो य द्यान नहीं देना चाहिए, मन के भावों को स्वाभाविक वेग से जिस रूप में भी प्रस्तुत किया जाए, वही डायरी की शैली होती है, अब आपको ये नहीं देखना है, कि इसमें भाषा शुद्ध होनी चाहिए, शैली बहुत आकरशक होनी चाहिए, ये सब ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है, आप जैसा सोच रहे हो, जैसा आप समझते हो, जैसा आपनी फील्ड किया है, सेम वैसी ही चीज़े लिखी जाती है, डायरी समकालीन इतिहास होता है, समकालीन यानि कि जैसे अब मैं हूँ, मेरे इस समय क्या-क्या चीज़े घट रही हैं, वह इतने साल उसने अग्यातवास में गुजारे उसने उसके परिवार ने, और उसके बाद उस अग्यातवास में जिस दिन वो पकड़ी गई, उस दिन तक की डायरी है, उसके बाद तो वो जब पकड़ी गई, उसके बाद तो भाई उसको प्रताड़ना दे दे कर मार दिया ग होता है एक यह समकालीन इतिहास होता है अता डायरी vaat का भी ध्यान रखना चाहिए कि डायरी में डायरी लेखक के भावों और तटकालीन समाजे को समस्पष्ट देखा जा सकता है अब जब हम डायरी लिखते हैं तो हम सिर्फ अपने बारे में नहीं लिखते क्योंकि हमारे साथ जो चीज़े घटेत हो रही हैं तो इस कंडिशन में क्या होगा जब हमारे साथ जो चीज़े घटेत हो रही हैं तो हम एक तरीके से हम अपने साथ साथ समाज में क्या क्या चीज़े हो रही हैं वो भी हम बिना क उस जाने बुझे लिख देते हैं तो इसलिए जो डायरी है वो हमारे समकालीन का इतिहास होता है प्रेश्ण संख्या साथ है डायरी कैसे और किस में लिखनी चाहिए कैसे लिखनी चाहिए किस में लिखनी चाहिए और कल जो हुआ था वो सारी चीज़े लिख दे, नहीं, पूरा दिन जो कुछ भी घटित हुआ है, रात में सोने से पहले इत्पिनान से बैठ कर उस डायरी को हमें लिख लेना चाहिए डायरी किसी नोट बुक अधवा पुरानी डायरी में लिखने वाले दिन की तिति डाल कर लिखनी चाहिए तो जस दिन भी हम लिख रहे हैं, उस दिन की तिति आपको डाल देनी है और लिखनी है हमेशा ध्यान रखे क्यों क्यों लिखनी चाहिए ये मैंने आपको बता दी कि पुरानी नोट बुक ले लीजिए या पुराने साल की कोई डायरी ले लीजिए उसमें करिये नोट बुक अथवा पुराने साल की डायरी में डायरी लिखना इसलिए उच्छत होता है क्योंकि कई बार नए साल की डायरी की तिथियों में दिया गया खाली प्रष्ट हमें अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के लिए कम लगता है अत्वा कभी हम दो चार पंक्तियों में ही अपनी बात लिखना चाहते हैं तो क्यों लिखना चाहिए पुरानी डायरी में यह हमने आपको बताया कि कभी-कभी हमारे साथ बहुत सारी चीज़े ऐसी होती हैं कि वो जो एक प्रष्ट दिया होता है वो कम पड़ जाता है तो इसलिए जब अगर पुरानी डायरी में लिखेंगे तो डायरी के जो तिथी है वो अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं और अगर इसी साल की डायरी में लिखेंगे तो शायद हमारे अगर हमने एक दिन की भी देट काटी तो वो दिन जो है पूरी डायरी हमारी जो है अगर हम नए साल की डाइरी लेकर करते हैं तो हमारी भावनाएं एक पेश तक बंध जाएंगी और अगर पुराने साल की डाइरी रहते हैं तो हम खुल कर अपनी भावनाओं को व्यक्त कर पाएंगे प्रशन संख्या आठ है डाइरी लेखन की भाशा शैली कैसी होनी चाहिए हमको डाइरी लिखनी है तो डाइरी लिखते समय उसमें किस तरह की भाशा और कैसी शैली का इस्तिमाल करना चाहिए डाइरी लिखते समय हमें सहज वहवारिक तथा आडंबर विहिन भाशा शैली का प्रयोग करना चाहिए सहज यानि कि जैसा हम महसूस कर रहे हैं उसी तरह की चीज़ें बहुत ही नॉर्मल तरीके से वहवारिक जैसे हम हैं और आडंबर विहिन यानि कि बिना किसी दिखावेगी क्योंकि भाई ये डायरी पढ़नी किसको है ये हम ही को पढ़नी है किसी और को नहीं पढ़नी है तो इस condition में डायरी क्या रहेगी हमेशा वो चीज लिखिए जो आप महसूस कर रहे हैं या आपने पूरे दिन में जो महसूस करी हैं आपके साथ जैसे घटित हुई बिल्कुल उसमें किसी तरह का दिखावा नहीं, कोई भी कलपना शीलता नहीं, कुछ नहीं, जैसा है वैसा ही लिखना होता है। लेकिन अगर आप ये ध्यान करके लिखोगे, कि ये डायरी हमारा परस्टनल दस्तावेश है और सिर्फ हमारे द्वारा ही पढ़ा जाएगा, तो इस कंडिशन में हम जो है इस आडंबर ही जो आडंबर है इससे बच जाएंगे। भाशा शैली में जहां हम बनामत लाने की जो भी feeling से उन्हें सहज शब्दों में जो आप feel कर रहे हैं जैसा feel कर रहे हैं उसे वैसे ही शब्दों में लिख दीजिए। डायरी लेकर प्रतेक अच्छी बुरी बात को सहज रूप से लिखना जाना चाहिए। तो जब हम डायरी लिखें तो जो हमारे साथ अच्छा हु जो भी बात को सहज रूप से लिखें जो आप जैसा मैसूस कर रहे हैं आपको वैसा ही लिखना खूदा है। प्रेश्ण संख्या नौ है एनि फ्रैंक का परिचे दीजे। एन्ट्रैंक की डायरी के बारे में हमने आपको बताया था। इनके बारे में आपको बताना है क्योंकि ये एक बहुत ही प्रसद्ध डाइरी जही है क्योंकि ये एक युद्ध का प्रत्यक्षद रस्तावेज भी के रूप में भी माना जाता है एंटरिंग का जनम सन 1929 इस्वी में जर्मनी में हुआ था वह एक यहुदी लड़की थी जब जर्मनी में नाजियों ने यहुदियों पर अत्याचार करने शुरू कर दिये तो वह अपने परिवार के साथ आमस्डेंट चली गए वह निदर लैंड्स पर नाजियों का अधिकार हो गया और उन्होंने वहां रहने वाले यहुदियों पर अत्याचार किये ठीक है तो कैसे उनके किसे वो खुदिक यहुदी थी और नाजियों किस तरीके से उन पर अत्याचार कर रहे थे एनी का परिवार जुलाई 1942 में एक दफ्तर में गुप्त रूप से रहने लगा यहां से दो साल बाद उन्हें नाजियों ने पकड़ लिया दो साल तक गुप्त में रही और फिर नाजियों दोरा पकड़ी गई यादना कैम्प में भेश दिया गया ऐसा एक कैम्प लगा था जहां पर यहोदियों को लाकर बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया जाता था एनी को उनके तेरवें जन्म दिन पर एक डायरी मिली थी जिसमें उसने जून सन 1942 से अगस्त 1944 तक की घटनाओं का वर्णन किया था दो साल तक का पूरा घटना का विवरान उनकी डायरी में इस दोरान था सन 1945 इसमी में एनी की मृत्ति हुए थी दुतियव विशोय युद्व की समापती के बाद उसके पिता ने एमस्टरडाम जाकर एनी की डायरी तलाश की और इसे प्रकाशित करवाया मूल डायरी डच भाशा में लिखी गए थी यानि की जो एने लिल लिखी थी वो क्या थी वो डच भाशा में लिखी गए डायरी थी सन 1947 इसमी में अंग्रेजी में दा डायरी ओफ यंग गर्ल के नाम से प्रकाशित हुई या बीसवे सदी की सबसे अधिक पढ़ी जाने वाली पुस्तकों में से एक मानी जाती है तो एनि की मृत्यों के बाद उनके पिता जी ने डायरी खोजी उसे प्रकाशित करवाया चुकि वो डच भाशा में थी फिर उसे ट्रांसलेट करके इंग्लिश में छपवाया गया सन 1947 तो किस के नाम से छपवाया गया दायरी ओफ यंगल के नाम से और वो सबसे प्रसिद एक पुस्तक रही जो लोगों द्वारा पढ़ी गई क्योंकि उसमें किस तरीके से नाजियों द्वारा यहुदियों पे अत्याचार किये गए थे और किस किस परिशानियों से वो अपने दिन को गुजार रहे थे ये सारी बाते उसमें बहुत ही अच्छे से लिखी गई थी तो एक तरीके से ये युद्ध का एक प्रत्यक्ष प्रमाण के रूप में भी रखा गया है प्रश्ण संख्या 10 है डायरी लेखन क्या है अब हमने डायरी जान ली क्या है डायरी लिखते समें क्या चीज़ें द्यान रखन चाहिए तो ये भी बताईए कि भाई डायरी लेखन क्या होता है वेक्ति दिन भर जिन घटनाओं गतिविदियों और विचारों से गुजरता है उन्हें ही डायरी के प्रश्टों पर शब्द ब्रत करना डायरी लेखन कहलाता है यानि कि पूरा दिन हमने जो सारी चीज़ें महसूस करी हैं जो हमारी भावनाएं रही हैं जो हमारी गतिविदियां रही हैं उन सभी में जो एहम चीज़ें रही उनको जब हम डायरी में लिखते हैं शब्द बद करते हैं तो वो डायरी लेखन कहलाता है प्रश्ण संख्या 11 है डाइरी हमें हमारे संकल्प की याद किस तरह दिलाती है हमें हमारे संकल्प की याद यानि कि हमने अपने आप से अगर कोई वादा किया है तो वो किस तरीके से हमें इसकी याद दिला सकती है क्योंकि जब हम कोई चीज सोचते हैं विचारते हैं या कोई हमारे साथ चीजे हुई हैं जो हमने अपने लिए करने की कोशिश करिये तो वो सब चीजे हम डायरी में लिखते हैं और जब उन डायरी को हम पढ़ते हैं तो हमें वो सारी चीजें रिकॉल होती हैं और तब हम कल्ब की याद दिलाता है तो कहने का मतलब है जैसे हमने बोला कि आगे आने वाले इमेंट्स को भी हम जैसे हमारे कोई शादी में जाना है आपको कोई पार्टी है किसी का बर्दे है ये सारी यही बहुत सारी चीजे होती है जो हम अपने आप से वादे करते हैं कभी हमारे साथ कुछ ऐसा हुआ जो सही नहीं था तो अपने आप से वादा करेंगे नहीं हम इसको अचीफ करके रहेंगे तो वह संकल्ब भी हम अपनी डायरी में कहीं ने कहीं में इंचन करते हैं तो जब लोगों उसको पढ़ते हैं तो हमें अपने आप से किये उस संकल्ब के बारे में याद आ जाता है प्रेश्ट संख्या 12 है एनी फ्रेंक द्वारा लिखी डायरी का विशे क्या था एनी ने जो डायरी लिखी वो क्या था वो जो है किस तरीके से यह नाजियों द्वारा यहूदियों पर अत्याचार किया गया था और किस तरीके से उनसे बज़ कर वो छिप कर वो लोगों ने दो साल गुजारे थे यह सारी चीजें उस डायरी में लिखी गई थी एन फ्रेंक द्वारा लिखी गई डायरी का विशह है 1942 से 44 के मद नाजिय द्वारा किया गया अत्याचार जो किस पर किया गया था यहूदियों पर किया गया था क्योंकि वो खोद एक यहूदी थी जब क्या कहते हैं नाजियों ने महाँ पर कबजा किया और तो सभी यहूदियों को चुन-चुन कर जो है वो यातना ग्रह ले जाते थे और बहुत भेंकर यातनाएं दिया करते थे जो आप अगर उनके बारे में आप पढ़ना चाहते हो तो आप गूगल पर जाके देख सकते हो किस तरीके से जो है टॉर्चर करने के नए नए तरीके उन लोगों ने निकाले थे वो सारे चीजे महाँ पर मेंचिर आपको उस जगह पर मिलेंगी और ऐसा था मरने नहीं देते थे लेकिन टॉर्चर बेंतिहा करते थे तिल-तिल करके मारते थे प्रशन संख्या 13 है घंद साहिथ में डायरी विधा के कुछ लेकों के नाम बताने है जो डायरी विधा में लिखते हैं उन लेकों के नाम बताने है अब ये ध्यान रखिएगा जो हमने पहले पड़े थे उसमें पूरे विश्व के नाम क्योंकि उसमें एनिका नाम भी आया था तो वो विश्व का ही प्रसित डाइरी आ गए थी लेकिन यहां सर्फ हिंदी साहित में जो डाइरी विधा में लेखक रहे हैं उनके नामों को यहां में इंचन करना था प्रेश्ण संख्या 14 है डाइरी में किसका लेखा जोखा होता है अब जो हम डाइरी लिखते हैं इसमें किसका लेखा भई हमारे पूरे दिन की जो लेखा जोखा होता है हमारी गतिविदियों का, हमारे विचारों का, हमारी भावनाओं का उन सभी का लेखा जोका हम लिखते हैं डायरी में निजे इस तर पर घटित घटनाओं और तत संबंधी बौधिक भावनात्मक प्रतिक्रियाओं का लेखा जोका रहता है इन्हें हम स्वयम अपने लिए शब्दबद करते हैं तो हमारे साथ जो पूरा दिन घटित हो रही हैं चीजें उनको किस तरीके से हमारे भावना तक उतार चड़ा हो रही है कोई चीजें हमें अच्छी लग रही हैं कोई चीजें हमें अच्छी नहीं लग रही हैं उन सभी का लेखा जोका हम डायरी में लिखते हैं जब हम शब्द बद करते हैं यानि कि हम उनको डायरी में लिख देते हैं प्रेशन संख्या 15 है डायरी को अपना ही अंतरंग साक्षात्रकार कहा गया है इस साक्षात्रकार की क्या विशेशता होती है देखे डाइरी को हम अपने साथ किये गए अंतरन साक्षातकार समझते हैं ये कोशन हमने अभी आपको पहले समझा दिया लेकिन ये कोशन कुछ और पूछ रहा है उसे क्या पूछा इस साक्षातकार की क्या विशेशता होती है जब हम अपने आप से ही परिचत होते हैं हम अपने आप से ही बहुत सारे पुछते हैं तो फिर क्या इसमें विशेश हो जाता है ये आपको बताना है डाइरी को दिये गए अंतरन साक्षातकार की विशेशता है कि इसमें हम हर जगहा की वर्जनाओं से मुक्त रहते हैं यानि कि देखें हम कहीं पर भी रहें हम स्कूल में रहें, घर भी रहें, समाज में रहें, दोस्तों के पास रहें अपनी कुछ न कुछ बंधन होते हैं हर जगा जो है बिहेव करने के अपने एक नियम होते हैं, काइदे होते हैं, हर किसी से बात करने के कुछ तलीके होते हैं, लेकिन जब हम डाइरी लिखते हैं, तब उस तरह के ऐसी कोई पाबंदी यहां नहीं होती, क्योंकि हम अपने आप से उस समय बात, अपने आप से मुख अंकित कर सकते हैं, तो सबसे बड़ी साक्षातकार की यानि की इस डायरी की जो विशिष्टा होती है, यह होती है कि हम जो कुछ चीज़े ऐसी होती है, जो हमारे लिए बहुत पॉरस्टनल होती है, हम अपनी किसी क्लोस फ्रेंड तक को नहीं बता सकते हैं, ठीक है, मतल़ इत या दिखावे की गुझाईश नहीं होती है ट्रश्ट संख्या 16 है डाइरी को व्यक्तिकर दस्तावेस क्यों कहा गया है अब उसे हम अपना परसनल क्यों बोलते हैं अब अगर चाहें तो भई बहुत सा जैसे बहुत सारे अभी हमने डाइरी के नाम पढ़े वो डाइरी क्या थी? वो उन्होंने लिखी pequeña personal लेकिन उसे public कर दिया छपवा दी गए लेकिन ऐसे डाइरी को जो है वो personal यानि के व्यक्तिकर दस्तावेस क्यों कहते हैं? यह आपको बदाना है डाइरी को व्यक्तिकर दस्तावेस इसलिए कहा गए जाता है क्योंकि वेक्ति इसमें अपने जीवन के एक हाश शरूं किसी समय विशेश में कौन्ध जाने वाले विचारूं यादगार मुलाकातों आदी को संजो कर रखता है अब क्या होता है मान लीजे जैसे आप कहीं घूमने के लिए गए कोई भी जगा गूमने के लिए गए वो जगा बहुत खूबसूरत है आपको बहुत अच्छी लगी तो अब आप वहाँ पर गूम रहे हो बैठे हो समय विता रहे हो सब कुछ अच्छा चल रहा है लेकिन एक पाक आपको एक चीज कहीं पुरानी याद आ गई कि हम उस जगा गए थे वहाँ पर कुछ ऐसा था जो मुझे आस तक याद है तो बैठे बैठे इस सुन्दर नजारे में आपको वो विचार कौन था ना कौन था की नहीं कौन था तो वो विचार जो है बहुत व्यक्तिकत था क्योंकि वो आपको जो एक बैक आया वो आप अपने फ्रेंड्स के साथ गए थे या फैमली के साथ जिसके साथ भी गए थे आपने उसको इसे बताने की कोशिश तक नहीं करी वो बात आपकी अपने पास अंदर तक रही तो इस तरीके से क्या हुआ वो बहुत यादगार पल था उसको हमने सिर्फ अपने परसनल तक ही रखा तो इस तरीके से ये एक विक्तिकत चीज होती है हमारी लाइफ में बहुत सारी चीजे ऐसी घटती हैं जो हम किसी से बताना या शेयर नहीं करना चाहते हैं तो वो भी हम अपनी सब डायरी में लिख लेते हैं तो इस तरीके से वो क्या हो गया वो सिर्फ हमारे द्वारा पढ़ी जाएगी किसी और के द्वारा नहीं पढ़ी जाएगी प्रेश्ण संख्या 17 है डायरी हमें भूलने से बचाती है कैसे सही बात है अब मान लीजे आने वाले समय में कोई इवेंट होने वाला है कुछ है तो हम उसे अगर वहाँ पर मेंचन कर दें मान लीजे कि आज हमने 27 मई है और ये इवेंट जो होने वाला है ये होगा आपका जो है 5 जून को या 6 जून को तो आप क्या करेंगे अपनी डायरी में जाकर 6 जून को उस event के बारे में mention कर देंगे कि 6 जून को ये event होने वाला है इस जगहा पर है और इस समय पर है तो इस तरीके से वो दिन जब आपका आएगा तो आपको याद रहेगा कि हमको यहाँ पर जाना है यह करना है तो इस तरीके से हम कोई चीज भूलेंगे नहीं और ऐसे ही बहुत से हमारे साथ पूरा दिन में बहुत सारी चीज़े हुई अब हम उसको हम डायरी में लिख देत हैं वहीं पुरानी लिखी गए अच्छे मुमेंट्स को याद करके भी हम उन्हें जी सकते हैं डाइरी के माधियम से मैं अपना खुद तयार किया हुआ पार्ट लिखते हैं और जो कुछ घटित हुआ है उसकी कहानी इस तरह संजो कर रखते हैं कि जो आने वाले दिनों में हमें उन लम्हों को दोबारा जीने का मौका देता है इससे हम हम गहरे ये आशे वाली घटनाओं और वैचारिक उत्तेजनाओं को भूल नहीं पाते हैं तो जब हमने सब कुछ सारी चीजे जो हमारे साथ घटित हो रही हैं हमने उसे डायरी में लिख दिया चाहे अच्छी हूँ चाहे बुरी हूँ फिर उसके बाद अगर हम किसी दिन उसको पढ़नी के लिए बैठते हैं तो वो सारी चीजे हमें याद आ जाती हैं याद आ जाती हैं तो इस तरीके से हमारे साथ पास्ट में दो चीजे हुई हैं उन्हें हम भूल नहीं पाते हैं और भविश में होने वाली चीज़ों को भी हम उसमें लिख लेते हैं ताकि उन इवेंट्स या उन चीज़ों को जो कोई भी खास दिन आने वाला है उनको भी हमनी भूल पाते हैं। अगर आपको अपने आपको जानना है तो कैसे नहीं अगर आपको अपने आपको जानना है तो उसका बेस्ट तरीका है आप डायरी लिखना शुरू करो। को उस डायरी को लिखने के लिए बैठते हैं तब क्या होता है तब हम हर एक उस चीज़ को याद करते हैं। याद किया। याद करने के बाद हम जब उसको लिखते हैं तो हम फिर ये देखते हैं कि नहीं हमको ऐसा नहीं ऐसा करना चाहिए। बहुत सारी हम गलतियां भी करते हैं बहुत सारी अच्छाईयां भी करते हैं। फिर जब हम डायरी लिखते हैं तब अपने अंदर की उन गलतियों को समझ पाते हैं। कि हमने क्या गलति करी थी क्या नहीं करी थी तो इस तरीके से हम खुद को जान पाते हैं। खुद से दोस्ति गाटने के लिए वेक्ति को डायरी लिखना शुरू कर देना चाहिए। तो समझ में आया ना क्या चुआ ये चीज तो सरफ एक लाइन में हैं। लेकिन एक्च्वल में हमें ये करना चाहिए। तो हम जब हमारे साथ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है इस सारी चीजों को हम एनलाइस करते हैं। रात में जब डायरी लिखते हैं। तो इस तरीके से अपने आपको एक्ते हम जानने लगते हैं। और हमारी अपने आप से दोस्ती हो जाती है प्रश्न संख्या 19 है डाइरी लेखन में हम अपने काम के महत्व के प्रती अधिक आश्वस्त कब हो सकते हैं कोशन को समझेगा क्या है डाइरी लेखन जब हम करते हैं अपना ये जो काम है इसके महत उसे हम कब ज़्यादा अच्छे से सटिस्वाई हो सकते हैं कि हाँ हमने जो किया वो काम बहुत अच्छा था ये काम हम कब करते हैं डाइरी विक्ती की निजी घटनाओं और भावनाओं का लेखा जोखा होने के साथ-साथ उसके दौर का अक्ष भी होती है यानि कि अब जैसे एन की हम डाइरी पढ़ेंगे एन की तो क्या था उसे अपने बारे में अपने परिवार के लोगों के बारे में लिखा लेकिन उसके ही उसके इलावा ही नाजियों द्वारा जो अत्याचार किये जा रहे थे और किस तरीके से यहूदी अपनी जान बचा कर भाग रहे थे ये गुप्तु आवास में रह रहे थे ये सारी चीज़े यानि कि अननी जहां अपने बारे में अपने परिवार के बारे में उसी समय समाज में जो चीज़े चल रही थी उसके बारे में भी उसने वक्षोबी लिखा है उसके दोरा लिखे के अनुभवों में उसकी नजर में देखा परखा गया समकालीन इतिहास किसी न किसी मातरा में मौझूद रहता है यानि कि अम जैसे मैं डायरी लिख रही हूँ तो इस समय समाज में जो चीजे चल रही है मान लीजिए जो है अंतरिक्ष में चंद्रयान छोड़ा गया या राजनेतिक उतल उतल हुई कुछ भी हो जो चीज हम को लिखी वो हमने सब डायरी में नोट कर दी तो इस तरीके से हम एक अपने आपने समकालीन इतिहास को अपनी डायरी में लिखते हुए चल रहे हैं इस बात को ध्यान में रख कर डायरी लेखन करने से हम अपने काम के महत्व के प्रती अधिक आश्वस्त हो जाते हैं जब हम यह देखते हैं कि हम अपने साथ साथ अपने आस पास हो रही बहुत सारी चीजों को जो है डाइरी में में चुन कर रहे हैं जो आगे चल कर बहुत ही important हो सकता है अगर यह सोचेंगे तो हम अपने काम के प्रती काफी आश्वस्त रहेंगे प्रश्ण संख्या 20 है डाइरी लेखन की परिभाशा अब क्या है अब देखे हमने डाइरी क्या है और कैसे लिखी जाती है डाइरी लेखन क्या है यह सब दिया लेकिन अब डाइरी लेखन की परिभाशा आपसे पूछी जा रही है तो देखे क्या होता है यह एक अलग चीज इसे परिभाशा वो अलग चीज़ है बहुत सारे फेमस रशनकारों द्वारा ये परिभाशाएं वर्णित की जाती है अपनी भावनाओं अत्वा किसी प्रकार की जानकारी को डायरी में लिखने की प्रक्रिका को ही डायरी लेखन कहते हैं तो डायरी लेखन इसे कहते हैं अब देखें डायरी लेखन क्या था हम समझ चुके हैं उसी को हमने यहां परिभाशा में शब्दों के साथ पान दिया प्रेश्ण संख्या 21 है डाइरी लेखन के कितने प्रकार होते हैं अब यहाँ पर डाइरी लेखन तो हमने कर लिया क्या डाइरी लेखन कई प्रकार से लिखी जा सकती है यह भी हमें जानना पड़ेगा तो इसके कितने प्रकार होते हैं देखिए यहाँ पर डाइरी लेकन के हमने चार प्रकार निकाले हैं डाइरी लेकन के कुल चार प्रकार होते हैं जो निमलिके थे पहला है वेक्टिकट डाइरी जैसा कि हम अभी तक बात करते आ रहे हैं जहां हम अपने पूरे दिन की गतिविदियों, जो चीजें भावनाएं, घतनाएं, इन सब ही को लिख रहे हैं, तो वो हमारी क्या होती है, व्यक्तिकर डाइरी, जिसे हम सर्फ और सर्फ हम पर सकते हैं, दूसरा आते हैं वास्तविक डाइरी, वास्तविक डाइरी का तातपर क्या हूता है यह diary में हम अपनी पोस्टनल चीजे तो लिखते ही लिखते हैं लेकिन वास्तविक समयाज में या आज कल के समय में क्या चल रहा है हम इसको भी ये pursue को लेकर बहुत सारी कलपनाये में करते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो डायरी नहीं लिखते हैं उनका सवाल सबसे पहले ये होगा कि आखिर हम क्यूं लिखें डायरी ऐसी क्या ज़रूरत आन पड़ी है कि पूरा दिन पढ़ने लिखने के बाद और रात में फिर से हम डायरी लेकर बेट जाएं उसमें लिखने के लिए तो बहुत सारे लोग तो लिखते हैं लेकिन माक्सिमम लोग नहीं लिखते हैं तो वो उनका ये सवाल रहता है कि आखिर हमें डायरी लिखने की आवर्शक्ता क्यूं है क्या कारण है डायरी लेखन के पीछे कुछ विशेश बाते होती हैं पहला है जिनमें आप डायरी लिख कर अपने विचारों को कागज पर उतारते हैं और स्वेम का विशलेशन करते हैं डायरी लेखन करने से आप स्वेम से रूब रूब हो जाते हैं तो पहला कारण बताया गया है कि डायरी लिखने की क्यों आवशकता है क्योंकि हम अपने आपको ही अच्छे से जान और समझ पाते हैं ये एक बहुत बड़ी कारण होती है कि भाई हम पूरे दिन की गतिविधियों को जब लिख रहे हैं तो उस समय क्या होगा हम एक तरीके से अपने आपको समझ पाएंगे कि आखिर क्या हुआ क्या नहीं हुआ ये सारी चीज़ हैं अपनी अच्छी तथा बुरी प्रतेक बस्तू का आकलन कर पाने में सफल हो पाते हैं डायरी लेकन एक अच्छे आदत है क्योंकि इससे आपके जीवन में नेमित्त्ता बनी रहती है और आप स्वेम को विशलेशन कर पाते हैं तो अगर हम डायरी लिखते हैं तो हमारे डायरी इसके वजह से हमारे जीवन में एक नियम आता है कि हाँ भाई ये काम हमें करना है तो हम एक तरीके से अनुशाशत भी होते चलते हैं और अपने आपको जानते भी हैं तो अपने आपका विशलेशन भी करते हैं क्या हम इस सिचुएशन में जिस तरीके से मैंने रियक्ट किया क्या इससे अच्छा तरीके से रियक्ट कर सकते थे कभी-कभी सिचुएशन से ऐसे आती हैं कि हम जैसे रियक्ट किये तो शायद कभी-कभी हम अपने आप से सटिस्वाई नही अच्छा कर सकते थे, तो इस तरीके के विशलेशन किये जा सकते हैं, डाइरी लेखन करते समय आप स्वेम के आलोचक होते हैं, क्योंकि आपकी अच्छी तथा बुरी सभी बातों का परिणाम आपको ही मिलने वाला है, इसलिए आपको डाइरी लेखन का कारे नेमित तौर पर करते रहना चाहिए, तो यहाँ पर कहने का मतलब क्या है, कि जब हम डाइरी लिखते हैं, अब तो हम अपने खुद के आलोचक होते हैं, अब आलोचक का मतलब समझे क्या है, जैसे आपका कोई फ्रेंड है, उसने कोई काम किया, तो अगर आप एक सच्छे फ्रेंड हो, तो अगर उसने गलत किया है, तो आप उसके उस रास्ते में जो चीजें गलत हैं, उसके बारे में आप अपने फ्रेंड को बताओगे, तो उसी तरीके से यह डाइरी भी हमारी एक फ्रेंड होती है, जब शाम को हम उसके साथ बैट कर लेकर निकार रहे हैं, तब हम अपना नहीं, मैंने यह गलत किया, मैं मुझे यह नहीं करना चाहिए था, या मुझे नहीं कहना चाहिए था, मैं इससे अच्छा कर सकता था, तो अपनी आलोचना करते हैं, अपनी अच्छाई और बुराई के बारे में जानते हैं, समझते हैं, और उसी तरीके से आगे चलकर हम र प्रकाश डालिए अब इसकी importance के बारे में बताना है कि आखिर ये इतना important क्यों है क्यों हमें ऐसा कारे करना चाहिए diary लेखन के महत्व diary लेखन का सबसे बड़ा महत्व यह है कि यह आपके अंदर की भावनाओं को पन्ने पर उतारने की कला को निखारता है और साथ ही साथ diary लेखन से आप स्वेम को अच्छी प्रकार से समझ पाते हैं तो समझ में आया क्या हुआ कि हम अपनी जो भी अनभव हैं उनको हमने पर नहीं पर उतारा और सब के साथ साथ हम क्या हैं हम अच्छी तरीके से अपने को समझ पाते हैं हम में सिर्फ सभी लोग ही सोचते हैं कि हम अपने आपको बहुत अच्छे से समझते हैं पर ऐसा नहीं होता है बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं हमारे साथ होती हैं जहां पर हम समझी नहीं पाते हैं कि हमने आखिर ऐसा क्यों किया या किसलिए किया तो में यही चीज है कि यह जो डाइरी है वो हमें अपने आपको समझने का एक मौका देती है इसे यह डाइरी लिखना बहुत important होता है Next आते हैं अपने जीवन की अच्छाईयों, परेशानियों, घटनाओं तथा यादों को डाइरी में लिखकर आप सुकून महसूस करते हैं और साथ ही साथ आपके अंदर एक अच्छा लेकाग बनने की कला पैदा होती है तो अब क्या है हमारे अंदर की जो चीजे हैं, जो कुछ भी हैं जाए अच्छाईयां हों, बुराईयां हों, जो भी भावनाएं हैं, जो कुछ भी हैं उन सभी को हम जब डाइरी में लिखते हैं तो एक हमारे अंदर से सटिस्फेक्शन आता है तो वो अंदर से सुकून मिलता है और साथ ही हमारे लेखन कला का भी बहुत ही जादा सुधार होता है आप में से बहुत सारे लुक बोलते हैं कि हम कैसे लिखें तो हिंदी का लेखन कला के लिए ये बहुत ही परफेक्ट टाइम है ईंकि हम अगर diary लेखन करते हैं तो हमारे लेखन में काफी हट तक सुधार होता है नियमित तौर पर लेखने से यह आपकी आदत हो जाती है अगर हम daily लिखते हैं तो क्या हो जता है? यह हमारी आदत में शुमार हो जाता है जिससे आप स्वैम का साक्षात कर पाने में हिचकते नहीं हैं आप स्वैम से ऐसे प्रश्ण पूछते हैं जो आप दूसरों से सुनना पसंद नहीं करते तो क्या हुआ बहुत सारी चीज़े होती हैं अगर आप से कोई कुछ पूछे तो आप बहुत गुसा जाते हैं जब हम अपने आप से पूछते हैं तो वो प्रश्ण हम पूछने पर गुसा भी नहीं होते हैं और उसका उत्तर देने में हम हिचकते भी नहीं तो इस तरीके से एक बार हैं अपने तरीके से अपने आप को जान पाते हैं नियम के साथ साथ क्या है अपने आप से रूब रूब हो पादे हैं। इसलिए आप स्वेम का विशलेशन करें और आवशकता हो तो स्वेम की आलोचना भी करें। इससे आप अपने सुभाव को अच्छे से समझ पाएंगे और अपने जीवन में आवशक बदलाव मिला पाएंगे। तो यानि कि अगर हम डाइरी लिखते हैं तो हम अपने आपको अच्छे से जान समझ पाएंगे और जो बदलाव की जुरूरत होगी उन बदलावों को हम ला भी पाएंगे। प्रश्ट संख्या 24 है डाइरी लेखन की विशेशताएं बताईए अब इसकी क्या क्वालिटी होती हैं हमने महत्व देख लिया है तो जाहिर सी बात है इनकी कुछ विशेशताएं भी हैं क्या विशेशताएं देखिए डाइरी में प्रते दिन की सभी घटनाएं कलात्मक लिखी जाती है यानि हमारे सायत जो पूरा दिन जो चीज़े घटे थो रही है वो अलग-अलग समय में अलग-अलग स्थानों पर घटे थो रही है लेकिन जब उसे हम लिखते हैं तो उसमें कलात्मक ता आ जाती है कहने का मतलब जो चीज़ें हमने महसूस करी है उस तरीक मन पर पड़े प्रभाव डायरी में उसी दिन लिख दिये जाने चाहिए सबसे बड़ी बात है आपके साथ जो भी चीज दिन भर में कटित हुए है उसे रात में लिख दो दूसरे दिन पर डालोगे तो वो feelings आपकी बदल जाती है जो चीजें आपने उस समय महसूस करी थी जो कुछ भी हुआ था वो कहीं न कहीं बदल जाता है तो इसलिए जो कुछ आपके साथ हुआ है उसे आप उसी दिन शाम को वैसे ही लिख दो नेक्स ए डायरी में संशिप्त आक्षर रहती है विस्तार नहीं होती है अब यानी कि डायरी जो है वो संशिप्त है ध्यान रखें उसमें हम बहुत जादा विस्तार को नहीं लिखते हैं क्योंकि हम अगर कोई चीज बहुत जादा डिटेल में करते हैं तो वो परिशानी होती है जैसे माली जे घटना जिस एक घंटे में घटी कोई भी घटना आपके साथ सुबह एक या तेर घंटे में घटी लेकिन आप उसे क्या लिख दोगे मुश्कल से पांस मिनट के अंदर चार लाइनों के साथ लिख दोगे तो वो क्या होता है संशित आक्षर होता है वो विस्तार पूर्वक नहीं होता है डाइरी एक प्रकार की आत्मकत्हा का ही रूप है 22 जाइर सी बात है हम अपने बारे में लिख रहे हैं हम जो सोच रहे हैं क्या कर रहे हैं तो जैसे बहुत सारे लेखक अपनी आत्मे कथाएं लिखते हैं तो ये भी एक आत्मे कथाएं का ही रूप है डायरी पूरी सच्चाई तथा इमानदारी से लिखी जानी चाहिए अब ये नहीं है कि आप उसमें जो चीजें आपके साथ हुई आप वो ना लिखे कुछ बनावटी पंच से लिखो या कुछ ऐसा लिखो आप जो चीज भी महसूस कर रहे हो जैसी भी है वो सारी सच्चाई जसकी तस आपको वैसी ही लिखनी है डायरी में सदैव स्थान का विवरण अवश्य होना चाहिए यानि कि जो चीज जहां पर आपके साथ जैसी घटित हुई है आपको वैसी ही लिखनी है यह ध्यान रखना है कि स्थान इसलिए क्यों क्योंकि मान लीजे आप कभी स्कूल गए तो स्कूल में जो चीज हुई वो घटित होगी स्कूल से लोटते समय रास्ते में हुई तो आप स्थान लिखो कि स्थान को मेंशन करना बहुत जरूरी होता है प्रेशने संख्या 25 है डायरी लेखन के क्या लाब है अब हम लोगों ने सब कुछ देखा अगर हम डायरी लिखें तो इससे हमें फायदे क्या होगे कोई भी काम अगर हम करते हैं तो इससे हमें क्या फायदा है तो डायरी लेखन से हमें क्या फायदा है डायरी लेखन के सभी लाब निम्रपकार है पहला है सचेतनाता में व्रधी क्या होता है जैसे ही आप अपने मन की सभी निराशाओं को डाईरी में लिखते जाते हैं तो आप स्थर तता शान्त होते चले जाते हैं आपको ऐसा लगता है जैसे मानों आपके दिल में कोई भारी बोज उदर गया अब सुबा से आपके साथ बहुत सारी चीज़े घट रही हैं मगर आप किसी से कभी होते हैं हम नहीं बोल पाते हैं तो हमारा मन बहुत जादा बोज तले दबा रहता है हम बहुत जादा frustrated हो जाते हैं सब कुछ हो जाता है लेकिन जब हम बहुत सारी चीज़े हैं जिनको हम किसी से बोल नहीं सकते तो इस condition में हम क्याल करते हैं हम diary में लिखते हैं जब हम diary में लिखते हैं तो हमारा मन धीरे धीरे शांत होने लगता है और हमारे मन का बोज उतरने लगता है तो सबसे बड़ा लाब एक यह होता है कि हमको शांत गरने का काम जो है वो diary करती है नेक्स्ट विद्धार्तियों को लक्ष प्राप्त करने में सहायता करती हैं जब हम diary लिखते हैं तो ये students के लिए बहुत ही जादा जो है वो helpful रहती हैं उनके अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए जब आप अपने किसी लक्ष को लिख लेते हैं तो आपका दिमाग उसे एक महत्वपूर सूचना के रूप में याद कर लेता है आप किसी लक्ष के बारे में जितना अधिक लिखते हैं उसे प्राप्त करने के लिए आप उतना ही अधिक प्रयास करते हैं और इस प्रकार से आप सफल हो सकते हैं यानि कि हमने अपना एक टारगेट करा होता है अब उसको जब हम डायरी लिख रहे हैं तो हम डेली उसमें कहीं न कहीं अपने उस टारगेट या अपने लक्ष के बारे में लिखेंगे डेली जब हम उसको अपने आपको याद कराएंगे हम लिखेंगे तो हम बहुत ही जादा पक्के हो जाएंगे अपने उस लक्ष को प्राप्त करने में और यही हुआ कि जब हम बहुत जादा लिखते हैं तो उस लक्ष को हम आसानी से प्राप्त भी कर पाते हैं तीसरा है भावनात्मक समझ में व्रधी emotionally बहुत सारे लोग weak होते हैं जब हम diary लिखते हैं तो हम अपने emotions को ठीक तरीके से समझ पाते हैं और उन्हें control करने की हमारे अंदर एक ability develop हो जाती है क्योंकि कभी कभी होता है भावनात्मक तोर पे हम कभी किसी से बहुत हाश बोल देते हैं या हमारा reaction बहुत गंदा हो जाता है किसी को हम चोट पहुँचा सकते हैं या हम खुद इतने emotional हो जाते हैं कि situations को handle नहीं कर पाते तो वो सारी चीजें हम diary लेखन से अपने आप में मजबूत कर सकते हैं diary लेखन करने से आप अपनी भावनाओं को अच्छी तरह जान पाते हैं और उसे प्रतिबंद भी कर पाते हैं इससे आपको अपनी नकारात्मक पहलू और सकारात्मक पहलू दोनों को ही जानने में सहायता मिलते हैं तो मैंने बताया ना कि बहुत सारी emotions हमारे ऐसे होते हैं जिने हम control नहीं कर पाते हैं कभी किसी को हम बुरा कहसेते हैं कभी हम इतना जादा भावनाओं में बैठ जाते हैं कि हम लिटरली रोने लगते हैं तो इस तरीके से हम जब डायरी लिखते हैं तो अपनी भावनाओं को हम एक तरीके से recalculate करते हैं रात में बैठके कि हम ने इस situation में इस तरीके से behave किया, हम इस तरीके से भावनाई आई तो next time के लिए आप अपनी भावनाओं को control करते हैं और अगर कोई नकारात्मक feeling है तो उसे भी आप निकाल कर अपने आप से अलग कर सकते हैं next है संपर्क कौशल में ब्रद्धी, संपर्क कौशल यानि किसी से जो है संपर्क साथना है इसमें आपकी जो ability बढ़ जाती है लिखने तथा बोलने का आपस में काफी गहरा संबंध होता है डाइरी लेखन से आपको काफी सुविधा मिलती है डाइरी लेखन से आपके विचार इसपष्ट हो जाते है आप किसी भी बात पर साफ तौर पर सोचने तथा अच्छी तरह ध्यान केंद्रत करने में सक्षम हो जाते है डाइरी लेखन से हमें ये फायदा होता है कि जब हम सारी चीज़ों को लिखते हैं तो हम उसको recalculate करते हैं कि ये चीज़े ऐसी हुई तो हम एक तरीके से संपर्क साथ रहे होते हैं अपने past से यानि कि पूरा दिन जो हमारे साथ बीता है और उसको analyze कर रहे होते हैं कि क्या किया है हमने तो हमारा ध्यान जो है फिर हम केंद्रत कर पाते हैं अपनी उनच खामियों की तरफ जिने हमें निकाल लाएं और हम अच्छाईयों के साथ अपना संपर्क साथ पाते हैं रचनात्मक्ता मेव्रधि क्या है कुछ लोग अपनी डायरी में अपने भविष्ट के सपने संजूकर रखते हैं कुछ व्यक्ति अपनी रोजाना की घटनाओं का वर्णन अपनी डायरी में करते हैं जबकि कुछ व्यक्ति ऐसे भी होते हैं जो रचनात्मक्त लेख यानि की कविता कहानी और गीत आदी लिखने के लिए अपनी डायरी का استعمال करते है तो जैसे हमने डायरी का एक प्रकार पढ़ा था ना साहितिक डायरी तो साहितिक डायरी जैसा कि हमने आपको बताया भी था कि यह हमारे लेखक और कवियों से संबंधित रहती हैं तो यहाँ पर कुछ लोग डायरी जो लिखते हैं उनमें बहुत सारी कविता, कहानिया, गीत भी लिखते हैं जो उनके emotions में बहुत सारी चीज़े होती हैं उनको mention करते हैं तो इस तरीके से कुछ नया रचना करनी की भी हमारे अंदर व्रधी develop हो जाती है जब आप रचनात्मक विचारों पर ध्यान केंदित करते हैं तो आपका दिमाग कई ऐसे ideas आपके सामने पेश करता है यानि कि जब हम अपने रचनात्मक कार यानि कि कहानी गीत जैसी चीज़ों को लिखते हैं तो हम actual में हमारा दिमाग साहित की तरफ लेखनकार की तरफ जो है परिवर्तित हो जाता है कुछ नया रचना करने के लिए प्रश्न संख्या 26 है डायरी लेखन के उदेश को इसपश्ट कीजे आखे डायरी लेखन किश उदेश से करना चाहिए हम सभी डायरी लेखन करते हैं उसके कई प्रकार भी होते हैं लेकिन इसको लिखने का क्या उदेश होना चाहिए डायरी लेखन के सभी उद्देश निम्प्रकार हैं पहला है एक विक्ति जिस बात को अन लोगों को समझा पाने तथा विक्त कर पाने में असमर्थ होता है उस बात को वह डायरी में लिख लेता है डायरी सही अर्थ में एक सच्चे मित्र की भाती होती है जिसे हम सब कुछ बता सकते हैं इसमें प्रतिब दिन की विशेश घटनाओं को लिख कर हम उसे यादगार बना सकते हैं तो पहला तो उद्देश यह होता है अपने दिन को यादगार बनाना अपने पास्ट को याद करना दूसरा है जिस प्रकार हम किसी तस्वीर को देखकर उस अफसर की याद ताजा कर लेते हैं ठीक उसी प्रकार डाइरी के मांध्यम से हम अतीत में लौट सकते हैं तथा अपने खटे मीठे अनुभों को पुनर जीवित कर सकते हैं यानि कि हमारे पास में आज का दिन है और आज से दस दिन पहले हम कहीं भूमने गए थे तो वो जगहा बहुत अच्छी थी फ्रेंड्स के साथ बहुत अच्छा समय भी था तो उसे आपने डाइरी में में मेंशिन किया प्रसिद दता महान व्यक्ति भी डाइरी लेखन किया करते थे उनकी डाइरी पढ़कर हम संपूर युग देख सकते हैं कई बार यही डाइरी भविश्य में आत्मकथा का रूप ले लेती है जिसे हम महान व्यक्तियों के विचारों, अनुभमूत और थदिंचर्या के बारे में जान पाते हैं तो जो महान प्रसिद लोग हुए उन्हें भी डाइरी लिखने का शौक हुआ करता था तो कई लोगों की जो आत्मकथा प्रकाशित हुई वो इस डाइरी के रूप में ही प्रकाशित हुई अब ये इससे क्या होता है हमें उनके जीवन के बारे में जानने को मिला कि कैसे वो इतने महान बने उनके जीवन में कितनी कठनाई आई कितना उन्होंने स्टूगल किया ये सब चीजें हम उनकी डाइरी को पढ़कर जान सकते हैं तो डाइरी लिखने का उदेश भी यही होता है कि हम किसी को अपने मरने के बाद प्रेणना भी प्रदान कर सके मानव के समस्त भावों, मानसिक, उद्वेगों और अनुभूती विचारों को अभिविक्त करने में साहित का सर्वोचस्थान है तो मतलब क्या है जब हम डाइरी लिखते हैं तो एक तरीके से हम साहित ही लिख रहे हैं तो इसमें भी हम अपने भावनों और विचारों को अच्छी तरह वेक्त कर पाते हैं समीक्षिकों ने डायरी को साहित की कोटी में इसलिए रखा है क्योंकि वह किसी महात्वपूर्ण वेक्तिके वेक्तिकर वेक्तित्व का उध्गाटन करती है अथवा मानव समाज के विभर्न पक्षों का शूष में तथा जीवन तचित्र भी उपस्तित करती है तो जो महान साहित्य कारूँ हुए उनों डायरी को साहित्य की है एक विधामाना और साहित्य का ही रूप रखा इसका कारण ये था क्योंकि जब साहित्य होता है वो उस समय को बताता है उन लोगों को संबंधित बताता है अब जब हम डायरी पढ़ते हैं किसी की भी पढ़ें तो जाहिर सी बात है समकालीन सिचुएशन को हम देख रहे हैं उस व्यक्ति के वित्तु को जान रहे हैं और अगर वो महान व्यक्ति है तब तो हम उसके सारे स्ट्रगल्स को लेकर एक प्रेणना भी प्रदान कर सकते हैं साहितिक विविन पक्षों के साथ निजी अनुबूतियों का चितरन कर पाता है अब जैसे क्या होता है हमारे साथ जो भी है जैसे राजनितिक तोर पर अगर हमें कोई अनुभा हुआ है तो उसे भी हम डायरी में लिखेंगे सामाजिक तोर पर हुआ है समाज में कोई चीज देते हैं ऐसा नहीं कि हम जानके लिख रहे हैं वो अपने आप ही चला जाता है तो ये निजी अनुभूतियां जो हैं ये हम जोने हम परसनल तोर पर हम महसूस करें हर वेक्ति का अपना एक point of view होता है ये मैंने आपको starting में ही बताया था तो diary में भी यही चीज होती है कि हम अ तरीके से ये part हमने समाप्त किया बहुत अच्छा part था लेकिन ज्यादा questions इसमें से assess to exams भी नहीं आते लेकिन आएंगे ये पक्का है कुछ ने कुछ पूछा जाएगा तो आप इसको अच्छे से पढ़के इसके प्रशन तयार कर लीजे सभी तरके प्रशन करा चुकी हूँ आपको multiple choice questions भी हो चुके हैं और आपके subjective पर तो पार्ट अच्छे से पढ़िए तयार कीजी और बाकी सारी परिशानियों के लिए Magnebrines है ही जो आपको kindergarten से लेकर class 12 तक के सब ही subject के education 100% free देता है तो आईए पढ़िए और अपने सब ही stress को भूल जाएए कहीं पर किसी भी subject मे आप अटक रहे हैं यहां पर आकर आप आसानी से पढ़ सकते हैं यह सभी वीडियो आपको YouTube पे हमारी website Magnebrines.com पे और हमारे app पर तीनों ही जगा easy EV में आपके लिए अविलेबल हैं और हमारे app पर और हमारी website पे यह सारी चीज़ें आपके लिए totally arrange करके रखी गई हैं ताकि आपको किसी तरह की कोई परिशानी का सामना ना करना पड़े तो अभी इस book के और भी chapter बागी है तो मिलेंगे next chapter के साथ thank you for watching bye bye